हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। दोस्तों अभी मेरे पास है Moto Edge 50 Fusion और आज की इस वीडियो में हम इसका जो एक 5G speed test करने वाले हैं कि ये जो स्मार्टफोन इसके अंदर आपको 5G में कितनी स्पीड मिल सकती है। तो सबसे पहले बताना चाहूँगा कि इस मोटोरोला के स्मार्टफोन के अंदर आपको 15 5G के बैंड का सपोर्ट मिल जाते हैं और सबसे अच्छी बात यहाँ पर यह है कि एक साथ दोनों ही सिम पर 5G network catch कर लेता है एक ही टाइम पर। जैसा कि मैंने दोनों सिम जियो की लगा रखी तो दोनों ही सिम के अंदर जो है 5G network show हो रहा है। और एक और अच्छी बात यहाँ पर यह है, जैसे कि आप नोटिस कर सकते हो कि यहाँ पर 5G plus का भी सपोर्ट है और 4G plus का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। तो आपको जो 5G पर जो स्पीड है वो काफ़ी अच्छी खासी देखने को मिलने वाली है। तो चलिए दोस्तों, इसका जो 5G speed test शुरू कर लेते हैं। और मैंने स्पीड टेस्ट वाली जो वेबसाइट है उसको ओपन कर रखा है, तो यहाँ पर मैं इसको स्टार्ट कर लेता हूँ और देखते हैं कि ये जो स्पीड है वो कितनी आती है डाउनलोड की और अपलोड की। और अभी की जो लोकेशन है वो मेरे घर पर रहने वाली है। अगर मैं मार्केट में चला जाऊँ जो कि सिटी के अंदर आ जाता है तो वहाँ पर स्पीड और भी ज़्यादा देखने को मिल जाती है। और मेरे घर पर वैसे नॉर्मली जो स्पीड है काफ़ी कम रहती है 5G की, लेकिन इस स्मार्टफोन के अंदर कितनी स्पीड मिलती है वो एक बार टेस्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर घर पर रहते हुए जो स्पीड अभी यहाँ पर डाउनलोड वाली शो हो रही है वो हो रही है दो सौ पैंतीस एम बी पी एस की, और अपलोड वाली स्पीड काफ़ी कम देखने को मिलने वाली है ऐसा मुझे लग रहा है। यहाँ पर दस एम बी पी एस भी नहीं पहुँच पाएगा ये। और एक बार फिर भी देख लेते हैं कि कितना जाता है मैक्सिमम। तो यहाँ पर अपलोड स्पीड यहाँ पर छः पॉइंट पाँच एम बी पी एस की ही रहने वाली है। तो अपलोड स्पीड तो आपको काफ़ी कम मिलती है नॉर्मली, लेकिन जो डाउनलोड स्पीड है काफ़ी अच्छी खासी देखने को मिलेगी। और आप अगर अच्छी लोकेशन पर इसे टेस्ट करोगे तो आपकी जो स्पीड है वो 500 से 700 एम बी पी एस पे जा सकती है। तो दोस्तों Moto Edge 50 Fusion के अंदर आपको जो 5G का सपोर्ट मिलने वाला काफ़ी अच्छा मिलने वाला है। दोनों ही सिम 5G पर सपोर्ट करती है और दोनों सिम के अंदर आपको 5G plus का भी सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। तो काफ़ी अच्छी स्पीड इसमें देखने को मिलने वाली है। तो इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को एक लाइक कर देना, शेयर भी कर देना और इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना।